अब बात कर लेते हैं जगदलपुर की, जहां बिहार में जातिगत गणना से देश में सियासत गरमा गई है। जी हां, जातिगत जनगणना के मुद्दे पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का बड़ा हक की आबादी जितनी उसका हक उतना। क्या सबसे बड़ी आबादी वाले हिंदू अपना हक ले ले क्या? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देखिए बड़ी बात कही है मंच से। आपको बताते चले कि छत्तीसगढ़ के दौरे पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंचे और तभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ये बड़ी बात कही है। इसके साथ ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि कांग्रेस हिंदुओं को बांटकर देश को तबाह करना चाहती है। क्या कांग्रेस अल्पसंख्यकों का हक कम करना चाहती है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंच से क्या कुछ कहा, किस तरीके से बड़ा हमला बोला, चलिए आपको सुनवाते हैं।
कांग्रेस किसी भी कीमत पर देश के हिंदुओं को बांटकर भारत को तबाह कर देना चाहती है। कांग्रेस गरीबों को बांटना चाहती है। मोदी ने पिछले दस साल में सारी योजनाएं ऐसी बनाई ताकि गरीबों में एक आत्मविश्वास पैदा हुआ है। और मेरे लिए तो इस देश का गरीब यही सबसे बड़ी जाति है, यही सबसे बड़ी बिरादरी है। अगर गरीब का भला हो गया, देश का भला अपने आप हो जाएगा। और आबादी के ही हिसाब से ही अब तय होने वाला है, तो पहला हक किसका होगा भाई? किसका होगा? आबादी किसकी ज्यादा है? तो क्या सबसे बड़ी आबादी वाले हिंदू अब आगे बढ़कर अपने सारे हक ले लें क्या? भारत के पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी तो कहा करते थे कि देश के संसाधनों पर पहला हक माइनॉरिटी का है, अल्पसंख्यकों का है, और उसमें भी मुसलमानों का है। अब कांग्रेस कह रही है कि आबादी आबादी तय करेगी कि पहला हक किसका होगा, यानी क्या अब अल्पसंख्यकों का हक कांग्रेस कम करना चाहती है क्या?
बिल्कुल, जातिगत जनगणना को लेकर सियासत जरूर देखने को मिल रही है और इसी पर हम चर्चा करेंगे। हमारे साथ न्यूज हेड शरद द्विवेदी जी जुड़ गए, इसके साथ ही हमारे साथ एग्जीक्यूटिव एडिटर मनोज सैनी जी जुड़ गए, साथ ही साथ बस्तर से हमारे साथ कुलेश्वर पांडे लाइव जुड़ गए हैं और दो राजनीतिक मेहमान भी हमारे साथ बने हुए, बीजेपी प्रवक्ता ब्रजगोपाल लोया जी जुड़े हुए हैं, कांग्रेस प्रवक्ता अभय नारायण राय जी जुड़े हुए। सबसे पहले मैं कुलेश्वर का रुख कर लेती हूँ। कुलेश्वर, जिस तरीके से छत्तीसगढ़ की धरा पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंचे, बिहार में जिस तरीके से जातिगत जनगणना के आंकड़े जारी हो गए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंच से बड़ा हमला बोला, कांग्रेस को लेकर बड़ी बातें कही, क्या कुछ मायने इसके निकाले जाए, क्योंकि छत्तीसगढ़ में भी चुनाव होने हैं और पीएम मोदी वहां पर पहुंचे, बड़ा हमला बोला, कैसे देखा जाए?
देखिए, उम्मीद जताई जा रही थी कि पीएम मोदी का जो भाषण है वो निश्चित तौर पे काफी तीखा होगा। आपको याद होगा बीते दिनों राहुल गांधी जब आए हुए थे तो राहुल गांधी ने अपने मंच से कहा था, हमारी देश भर देश में सरकार आई तो हम जातिगत जनगणना कराएंगे। तभी से ये मुद्दा जो है देश भर में उठ चुका था। आज पीएम मोदी ने आया, पीएम मोदी ने भी जो है तल्ख लहजों में जो है कांग्रेस के ऊपर निशाना साधा। लेकिन लगातार हम छत्तीसगढ़ के सीएम भूपेश बघेल की बात करें तो वो जनगणना की बात हर मंच से हमेशा से करते आए हैं। उनका साफ तौर पर कहना है कि जब तक जनगणना नहीं होगा तो हमें कैसे पता चलेगा कि कितनी संख्या किसकी है और कहीं उन संख्या के हक तो नहीं मारा जा रहा है जिनकी संख्या कम हो गई है। लगातार ये बातें जो है सीएम भूपेश बघेल भी अपने मंच से कहते हुए आए हैं। मतलब साफ है कि आने वाला जो चुनाव है कहीं ना कहीं अब जातिगत का जो मुद्दा है वो काफी गरमाने वाला है। जिस तरह से पीएम मोदी ने अपने भाषण से साफ तौर पर कहा, क्या कांग्रेस अल्पसंख्यकों का हक मारना चाहती है, क्या कांग्रेस हिंदुओं का हक मारना चाहती है, तो ऐसे बहुत सी बातें जो है पीएम मोदी ने जगदलपुर में कहा। जगदलपुर में बयान पीएम मोदी के कहीं ना कहीं बहुत मायने रखते हैं। देखिए, आदिवासी क्षेत्र है, 12 के 12 सीट अभी कांग्रेस पार्टी के खाते में है, लेकिन जिस तरह से पीएम मोदी ने यहाँ पे सवाल उठाया, अब देखना होगा कि कांग्रेस की तरफ से इसमें क्या प्रतिक्रिया आती है। लेकिन ये उसी दिन से शुरुआत हो गया था जब राहुल गांधी ने छत्तीसगढ़ बिलासपुर में ये कहकर गया था कि हमारी सरकार आई तो हम जातिगत जनगणना कराएंगे और ये काफी आवश्यक भी ताकि पता चले कि किसकी कितनी संख्या और सभी को बराबर का हक मिले। लेकिन पीएम मोदी के बाद अब देखना वाली बात होगी कि कांग्रेस में क्या प्रतिक्रिया देती है। लेकिन साफ है कि 2023 का चुनाव इसी के इर्द गिर्द ये मुद्दा हमेशा गर्माता रहेगा।
जी बिल्कुल, और अभी से सियासत जो है हमें देखने को मिल रही है, जोर पकड़ती हुई नजर आ रही है। आपके पास लौटूंगी मैं कुलेश्वर, हमारे साथ न्यूज हेड शरद द्विवेदी जी जुड़े हुए हैं। सर, जिस तरीके से जातिगत जनगणना के सर्वे जारी कर दिए गए, बिहार पहला राज्य बन गया है।
जी। जी।
अब हम देख रहे हैं देश भर में सियासत देखने को मिल रही है। हमने देखा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जगदलपुर पहुंचे और छत्तीसगढ़ की धरा से उन्होंने जो बात कही, कहीं ना कहीं इसे धर्म की लड़ाई भी सर अब कह सकते हैं, हिंदुओं से जोड़कर देखा, कांग्रेस पर बड़ा हमला बोला।
बिल्कुल
सर, आप कैसे समझते हैं इस खबर पर? अगर हम विश्लेषण करें, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के भाषण पर विश्लेषण करें, तो सर आप क्या समझ पाते हैं, क्या आप देखते हैं?
बिल्कुल। प्रशंसा, सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि बहुत अरसे बाद एक विशुद्ध ऐसा मुद्दा आया है जो भारतीय राजनीति की तासीर से जुड़ता है।
जी।
हालांकि अनफॉर्चुनेट फैक्ट ये जरूर है कि वो जाति की राजनीति से जुड़ता है, जिसको हम अंग्रेजी में कहते हैं कास्टियस्ट पॉलिटिक्स।
जी जी।
लेकिन ये भारतीय राजनीति का चरित्र और स्वभाव रहा है। और जैसा मीडिया विश्लेषण कह रहे हैं कि करीब 33 साल के बाद एक ऐसा जातिगत राजनीति का मुद्दा, मंडल कमीशन आपको याद होगा, हालांकि उस समय आप काफ़ी आपका बचपन ही रहा होगा, लेकिन उस मुद्दे ने जिस तरह पूरे देश को आंदोलित किया था, अब एक और मुद्दा लाने की कोशिश की जा रही है।
जी जी।
प्रधानमंत्री इस पर एक दूसरे स्टैंड के साथ सामने हैं, बीजेपी अलग स्टैंड के साथ सामने है। उसका कहना है कि इंडिया और उसको नेतृत्व करने वाले प्रमुख दल, जिनमें कांग्रेस अहम है, वो इसको जाति की राजनीति को केंद्र में ला रहे हैं। और मोदी जैसा अपने भाषण में कह रहे थे कि मेरी जाति तो गरीब है इस देश का और मैं उसी को जानता हूं और उसी के उत्थान और विकास के लिए मैं आगे बढ़ूंगा।
जी
तो ये मुद्दा लंबे समय बाद एक बार फिर सरफेस पे आया है। अब देखना यह है कि इस कश्मकश में आ, कौन एज लेता है, बढ़त कौन लेता है।
जी जी
आ, इंडिया का ये मसला उस स्थिति में उलट भी सकता है अगर बीजेपी इस पर एक मजबूत स्ट्रैटेजी के साथ सामने आती है। और अंतिम विकल्प तो मतदाताओं के पास है कि वो इस मुद्दे को किस तरह से देखते हैं जो ओबीसी रिजर्वेशन से जुड़ा हुआ है। लेकिन लंबे समय बाद एक हार्डकोर पॉलिटिकल इशू को लेकर पक्ष और विपक्ष आमने सामने है।
बिल्कुल बिल्कुल सर, बीजेपी और कांग्रेस से भी हमारे साथ राजनीतिक मेहमान जुड़े हुए हैं, उनसे भी रिएक्शन ले लेते हैं। ब्रजगोपाल लोया जी जुड़े हुए हैं, अभय नारायण राय जी जुड़े हुए हैं। सबसे पहले ब्रजगोपाल लोया जी, आपके पास ही मैं आना चाहूंगी। जिस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंच से कहा कि गरीब ही उनके लिए एक जाति है, यानी कि गरीबों के लिए बीजेपी सरकार हमेशा काम करती हुई नजर आ रही है, लेकिन जिस तरीके से ये बड़ा मसला है, हमारे साथ शरद द्विवेदी जी भी जुड़े हुए थे, उन्होंने भी बताया, सर बीजेपी इसको किस तरीके से देखती है, क्योंकि 2024 में लोकसभा चुनाव भी है, क्या ये बड़ा फैक्टर बनकर उभरेगा?
जी देखिए, भारतीय जनता पार्टी इसे किस तरह से देखती है ये तो आज माननीय प्रधानमंत्री जी ने बिल्कुल स्पष्ट कर दिया है कि हमने बचपन से एक बात जरूर मैंने सुनी थी कि अंग्रेजों का एक फार्मूला हुआ करता था डिवाइड एंड रूल, परंतु अपने जीवन काल में उसे देखने का अवसर नहीं मिला था। आज 2023 में वो देख पा रहे हैं कि किस तरह अंग्रेजों ने 200 वर्ष इस देश को गुलाम रखने का काम किया। आपको याद होगा 1931-32 में पहली बार अंग्रेजी हुकूमत ने ये कोशिश की थी कि जाति आधार पर जनगणना हो और उसका विरोध करने वाले तत्कालीन तब के कांग्रेस के नेता और महात्मा गांधी भी उसमें शामिल थे कि देश में जाति जनगणना नहीं होना चाहिए। उसके बाद आप एक बात और बताइए कि 2001 का एक अपवाद छोड़ दें, इक्यावन में, इकसठ में, इकहत्तर में, इक्यासी में, इक्यानवे में और 2011 में, इन सभी में जनगणना कांग्रेस की सरकार के दौरान हुई। दुर्भाग्य यह है कि जब आप सरकार में थे तब आपने इसे आवश्यक नहीं समझा, परंतु आज वोट पाने के लिए आप इस देश को जातियों में बांटना चाहते हैं, यह बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण है। और ये जो खेल रा, राहुल गांधी जी खेल रहे हैं, कांग्रेस खेल रही है या ये आईएनडीआईए के लोग खेल रहे हैं, ये बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण है। जिस देश में आज जोड़ने की आवश्यकता है आप उसे तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं।
ठीक है ब्रजगोपाल लोया जी, जिस तरीके से आप कह रहे हैं कि कांग्रेस पार्टी वोट लेने की कोशिश कर रही है, इसके जरिए कांग्रेस पार्टी का भी रिएक्शन ले लेंगे, लेकिन उससे पहले चलिए आपको सुनवा देते हैं शाहजहांपुर में राहुल गांधी ने क्या कुछ कहा था मंच से, वो बयान जरा सुन लीजिए।
एक बार इस देश को जिन्होंने धर्म के आधार पर बांटा जी।
हिंदुस्तान की सरकार जानती है नरेंद्र मोदी हिंदुस्तान के ओबीसी को ये बताना नहीं चाहते हैं कि आप कितने हो, क्योंकि वो आपको भागीदारी नहीं देना चाहते हैं। ओबीसी कितने हैं और उनकी भागीदारी कितनी होनी चाहिए, ये हिंदुस्तान के सामने सबसे बड़ा सवाल है। और कांग्रेस पार्टी की हिंदुस्तान में सरकार है, पहला काम ये हम करके दिखाएंगे।
तो राहुल गांधी को सुना, वो ये कह रहे थे कि बीजेपी है जो नहीं बताना चाहती कि आंकड़ों के हिसाब से, आबादी के हिसाब से क्या आंकड़े हैं जनता की। अब कांग्रेस पार्टी का जरा रिएक्शन ले लेते हैं, हमारे साथ अभय नारायण राय जी जुड़े हुए हैं। अभय जी, जिस तरीके से बिहार में सर्वे किया गया उसके बाद आंकड़े सामने आ गए, बीजेपी ये आरोप लगा रही है कि वोट पाने के लिहाज से ये किया गया।
छोटी सी टिप्पणी कर की, फिर आप ले लीजिए, एक दस सेकंड का समय आप दीजिए।
Chhattisgarh में भी चुनाव है, आने वाले समय में क्या Chhattisgarh में भी जो है ये मुद्दा जमकर उभरेगा? कांग्रेस पार्टी का क्या स्टैंड है इस पर?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी का झंडे का रंग दोहरा है, उनका चरित्र भी दोहरा है और इस देश में हमेशा धर्म की राजनीति और धर्म के, के खिलाफ एक दूसरे को लड़ाने की राजनीति भारतीय जनता पार्टी ने की है। इतिहास गवाह है, चाहे ये जनसंघ के रूप में थे, चाहे सत्ता के लिए जनता पार्टी में शामिल हो गए और अस्सी में फिर भारतीय जनता पार्टी के रूप में आ गए। इनका चेहरा हमेशा से दोहरा रहा है। सर्वप्रथम अगर पाकिस्तान दो राष्ट्र की बात किसी ने की तो आजादी के पहले इनके नेता ने की, सावरकर ने की कि दो राष्ट्र होना चाहिए। फिर ये आरोप कांग्रेस पे लगाते चले आ रहे हैं। उसी तरह आज अगर कोई जनगणना हो रही है और उसमें जातिगत जनगणना हो जाए और मालूम चल जाए कि इस जाति के कितने लोग हैं, तो भारतीय जनता पार्टी को तो स्टैंड ये होना चाहिए कि आप जातिगत जनगणना पे बात करिए। आज आपने हिंदू मुस्लिम पे बात कर दी, आप जातिगत जनगणना होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, आपकी सरकार कराएगी कि नहीं कराएगी। रा, राहुल गांधी तो क्लियर कर रहे हैं कि जातिगत जनगणना होनी चाहिए, हमारी सरकार आएगी तो हम कराएंगे।
राय साहब, राय साहब, एक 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 सवाल जो सबके मन में है, जनता की तरफ से भी ये सवाल सबके मन में होगा, आपके मन में भी हो सकता है कि जातिगत जनगणना से, चलिए ओबीसी की हिमायत कांग्रेस कर रही है और मैं ये नहीं कहूंगा कि ये गलत है क्योंकि अधिकार है, आपने जैसा सोचा है, लेकिन क्या आप इस चिंता से भी वाकिफ हैं, क्योंकि हमने अतीत में देखा है, वर्तमान में भी देखा है कि ये विषय कई बार एक कन्फ्रंटेशन की तरफ चले जाते हैं और राजनीति का ये चेहरा कई बार ऐसी धारदार शक्ल ले लेता है कि उससे जो लहूलुहान होता है वो समाज होता है। तो क्या इसकी आशंका आपको नहीं है कि ये विषय उठाते हुए आगे बढ़ने में कहीं ना कहीं एक कन्फ्रंटेशनिस्ट एटीट्यूड के साथ भी चीजें सामने आ सकती हैं?
रिधि जी, ये आपकी जब आपका जो प्रश्न है वो उस, उसका उत्तर ये है कि जो उठा रहा है उसकी भावना क्या है। वो इस भावना से नहीं उठा रहा है कि अन्य जातियों से अन्य जातियों के अंदर कोई विरोध हो, वो तो सिर्फ ये है कि हम क्या हैं और हम कितने हैं, और आखिरी में तो मानवता है, आखिरी में तो भाईचारा है।
जी जी, चलिए चलिए हम हम लौटते हैं।
कांग्रेस तो कांग्रेस।
जी।